हमारे साथियों और प्यारे बच्चों, बारहवीं कक्षा की Geography की जो सीरीज चली हुई है मानव भूगोल बुक की, इसका आज हम पांचवा जो लेसन है द्वितीयक क्रियाएँ, उसको हम समझाएंगे आपको अच्छी प्रकार से। इस वीडियो को देखना। देखिए, पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक अर्थव्यवस्था में उत्पादन का स्वामित्व व्यक्तिगत होता है? तो इसमें पूंजीवादी जो अर्थव्यवस्था होती है उसमें जो मालिक होता है वो व्यक्तिगत होता है। तो इसका सही उत्तर आएगा पूंजीवाद। पूंजीवाद ए ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रकार का उद्योग अन्य उद्योगों के लिए कच्चे माल का उत्पादन करता है? यानी कि वह कौन सा उद्योग होता है जो दूसरे उद्योगों को कच्चा माल देता है? तो वह आधारभूत उद्योग होता है। वह आधारभूत उद्योग वे होते हैं जो किसी दूसरे उद्योग के लिए वस्तुएं बनाते हैं। जैसे लोहा इस्पात उद्योग है, वो एक बहुत ही बड़ा आधारभूत उद्योग होता है क्योंकि सभी मशीनें लोहे की होती हैं। तो इसका सी ऑप्शन बिल्कुल सही है, आधारभूत उद्योग। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा लोहा धातु उद्योग है? यानी कि वो उद्योग बताना है जिसमें लोहे का यूज होता है। तो कृषि औजार उद्योग, यानी कि डी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। जो कृषि के जो औजार होते हैं वो लोहे के होते हैं, जैसे ट्राली है, हैरो है, कल्टीवेटर है, ट्रैक्टर है, ये सभी लोहे के होते हैं। तो लोहे उद्योग में आएगा, लोहे धातु उद्योग में कृषि औजार उद्योग बिल्कुल सही है। डी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही आएगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से आधारभूत उद्योग कौन सा है? तो आधारभूत उद्योग मैंने आपको बता रखा है, पहले भी बता दिया था कि वे वे उद्योग होते हैं जो दूसरे उद्योगों के लिए वस्तुएं बनाते हैं, उसको आधारभूत उद्योग कहते हैं। तो लोहा इस्पात उद्योग, इसका उत्तर आएगा क्या बच्चों? लोहा इस्पात उद्योग, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। लोहा इस्पात उद्योग एक आधारभूत उद्योग का उदाहरण है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कृषि आधारित उद्योग कौन सा है? यानी कि हमने वो बताना है जो कृषि पर डिपेंड है, ऐसे उद्योग बताने हैं। तो चीनी उद्योग जो है वो कृषि आधारित उद्योग है। चीनी किससे बनती है? गन्ने से बनती है। और गन्ना कहाँ होता है? खेत में होता है। तो खेत कृषि कार्य में होता है, गन्ना पैदा करते हैं हम। तो चीनी उद्योग कृषि आधारित उद्योग है। मैं आपको ये तीन बाकी ऑप्शन है ये भी बता देता हूँ। देखिए, कागज उद्योग ये वनों पर आधारित होते हैं, वनों से लकड़ी से लुगदी बनती है और कागज बनता है। फर्नीचर आधारित ये भी वनों पर पेड़ों पर आधारित होते हैं, लकड़ी से फर्नीचर बनाया जाता है। औषधि निर्माण उद्योग ये भी वनस्पति पर पेड़ों पर आधारित होते हैं, जैसे नीम है, सिनकोना है, इनसे हम औषधि बनाते हैं। तो इसका सही उत्तर क्या आएगा बच्चों? चीनी उद्योग जो है वो कृषि आधारित उद्योग है। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग की अवस्थिति में भौगोलिक कारक नहीं है? यानी कि ये चार ऑप्शन हैं, इनमें किसी उद्योग को लगाते हैं तो इसमें भौगोलिक कारक कौन सा नहीं है। देखिए उच्चावच ये भौगोलिक कारक है, जलवायु भी भौगोलिक कारक है और सरकारी नीतियाँ ये भौगोलिक कारक नहीं है। तो इसका सही उत्तर आएगा सरकारी नीतियाँ। जो सरकारी नीतियाँ हैं ये मानवीय कारक में आती हैं, जबकि तीन ऑप्शन जो हैं उच्चावच है, कच्चा माल है, जलवायु है, ये भौगोलिक कारक होते हैं। इसमें आपको समझा देता हूँ एक चीज़ और कि उद्योगों की अवस्थिति को प्रभावित करने वाले दो कारक होते हैं, एक भौगोलिक कारक है, एक मानवीय कारक है। तो ये तीन भौगोलिक कारक हैं और मानवीय कारक में सरकारी नीतियाँ हैं, पूंजी है, बैंक है, परिवहन सुविधा है, ये आदि क्या है, ये मानवीय कारक होते हैं। ये प्रश्न बड़ा प्रश्न भी इम्पोर्टेंट बनता है कि उद्योग की अवस्थिति को प्रभावित करने वाले कारकों का वर्णन करें, तो आपने ध्यान रखना है, ये इम्पोर्टेंट प्रश्न है, बड़ा प्रश्न आ सकता है पेपर में। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या आएगा? सरकारी नीतियाँ। सरकारी जो नीतियाँ हैं वो भौगोलिक कारक नहीं होते, वो मानवीय कारक होते हैं। अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है सिलिकॉन घाटी कहाँ स्थित है? जो सिलिकॉन घाटी है वो कैलिफोर्निया में है। ये कैलिफोर्निया कहाँ है बच्चों? ये यूएसए संयुक्त राज्य अमेरिका में है कैलिफोर्निया, और वहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग सिलिका काफ़ी मात्रा में यूज की जाती है और इसलिए उसका सिलिकॉन घाटी नाम रख दिया गया है। और भारत में भी सिलिकॉन घाटी के नाम से पुकारते हैं बेंगलोर को। लेकिन यहाँ पर इस प्रश्न का उत्तर क्या आएगा बच्चों? सिलिकॉन घाटी कहाँ है? कैलिफोर्निया में। बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। ये कैलिफोर्निया कहाँ है? संयुक्त राज्य अमेरिका में। अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा लोहा ऐसा क्षेत्र नहीं है? इनमें हमने देखना है कि कौन सा ऐसा क्षेत्र है जहाँ पर लोहा नहीं मिलता। तो इसमें सिलिकॉन जो घाटी है वहाँ पर लोहा अयस्क नहीं है। वहाँ पर किस चीज़ का अयस्क पाया जाता है? वहाँ सिलिका पाई जाती है। क्या, क्या पाई जाती है बच्चों? सिलिकॉन घाटी में सिलिका का उत्पादन होता है, जबकि रूहर अमेरिका की झीलों का और छोटा नागपुर में लोहा अयस्क पाया जाता है। तो इसका सही उत्तर क्या आएगा बच्चों? सिलिकॉन घाटी। डी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है कि सिलिकॉन घाटी जो है वो लोहा अयस्क क्षेत्र नहीं है। अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है सार्वजनिक उद्योग वह होता है जिसका, सार्वजनिक उद्योग कौन सा होता है बच्चों? सार्वजनिक उद्योग वह होता है जिसका प्रबंध राजकीय सरकार के हाथ में हो, यानी कि एक सार्वजनिक यानी कि सरकारी उद्योग वह होता है जिसका मैनेजमेंट, जिसका प्रबंध, जो पूंजी लगाने का काम है, रख रखाव का कार्य है, राजकीय सरकार के हाथ में हो। ये सरकार चाहे राज्य की सरकार हो सकती है या केंद्र की सरकार हो सकती है। जैसे मैं आपको उदाहरण भी दे देता हूँ। देखिए एच एस एल।
हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड एक सार्वजनिक उद्योग है। इसको Indian iron and steel company ये भी सार्वजनिक उद्योग है। B H E L Bharat heavy electric limited ये भी एक सार्वजनिक उद्योग का उदाहरण है। तो इनका रख रखाव कौन करता है, प्रबंध कौन करता है? राजकीय सरकार या केंद्र सरकार, ये सरकारें करती हैं, वे उद्योग सार्वजनिक उद्योग होते हैं। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कर लो बच्चों, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। देखिए, सर्वाधिक लौह अयस्क के भंडार किस देश में हैं? दुनिया में सबसे अधिक लौह अयस्क के भंडार किस देश में है? चीन में है। ये आपने नोट कर लेना है। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए बच्चों, अगला प्रश्न है, इस प्रकार का श्रमिक कुटीर उद्योग का भाग नहीं है, यानी कि इसमें जो श्रमिक दिए हैं इसमें कौन सा ऐसा है जो कुटीर उद्योग का भाग नहीं है? तो दुकानदार जो है वो कुटीर उद्योग का भाग नहीं होता है। दुकानदार जो होता है वो सेवा कार्य करता है, तो इसका सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। दुकानदार कुटीर उद्योग में नहीं आता, जबकि बढ़ई जो लकड़ी का काम करता है वो भी कुटीर उद्योग में आता है। बुनकर जो है वो भी कुटीर उद्योग में आता है। भेड़ पालक भी कुटीर उद्योग में आते हैं। भेड़ पालक कैसे आते हैं बच्चों? क्योंकि वो भेड़ों से ऊन प्राप्त करता है और ऊन कपड़े बनाने का काम या बुनता है कुछ भी, तो वो कुटीर उद्योग में आते हैं। जबकि दुकानदार है वो कुटीर उद्योग में नहीं आता, दुकानदार एक सेवा क्षेत्र में आता है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, एल्यूमिनियम किस अयस्क से प्राप्त किया जाता है? तो जो एल्यूमिनियम की जो प्राप्ति होती है वो बॉक्साइट से होती है। बॉक्साइट इसका सही उत्तर है। एल्यूमिनियम का अयस्क कौन है? बॉक्साइट है। एक चीज़ और बता देता हूँ, दुनिया में सबसे अधिक बॉक्साइट के भंडार ऑस्ट्रेलिया में हैं और भारत में सबसे ज़्यादा बॉक्साइट उड़ीसा से प्राप्त होता है। उड़ीसा में भंडार हैं बॉक्साइट के। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अधात्विक खनिज है? अधात्विक खनिज कौन सा है? तो अधात्विक खनिज कौन सा है बच्चों? इसमें गंधक जो है वो अधात्विक खनिज है। चांदी भी धातु है, तांबा भी धातु है, सोना भी धातु है। तो गंधक है वो कोई भी धातु नहीं है, तो अधात्विक कौन सा खनिज आ जाएगा? गंधक। डी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है बच्चों। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि द्वितीयक क्षेत्र की गतिविधि नहीं है? यानी कि विनिर्माण द्वितीयक क्षेत्र में आते हैं, उद्योग जो होते हैं वो द्वितीयक क्षेत्र में आते हैं, तो इसमें मछली पकड़ना है वो द्वितीयक क्षेत्र में नहीं आता। मछली पकड़ना है ये प्राथमिक गतिविधि में आता है। प्राथमिक गतिविधि में क्या क्या आते हैं बच्चों? कृषि करना, मछली पकड़ना, शिकार करना, खनन करना, ये प्राथमिक में आते हैं। जबकि लोहे को गलाना, वस्त्र बनाना, टोकरी बनाना, ये द्वितीयक क्षेत्र में आते हैं। तो इसका सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। मछली पकड़ना गतिविधि जो है वो द्वितीयक क्षेत्र में शामिल नहीं है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इसको नोट कर लेना। वन आधारित उद्योग का उदाहरण दीजिए। देखिए वनों पर आधारित उद्योग कौन सा होता है? उपयुक्त सभी हैं। कागज उद्योग भी वनों पर निर्भर होता है, फर्नीचर उद्योग भी वनों पर निर्भर होता है, लाख उद्योग भी वनों पर निर्भर होता है। फर्नीचर वनों से लकड़ी मिलती है, लाख उद्योग वनों में लाख प्राप्त किया जाता है, और कागज उद्योग जो है वो भी वनों से लुगदी, पेड़ पौधों से लुगदी बना करके फिर कागज बनाया जाता है। तो इसका डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। उपयुक्त सभी जो हैं वो वनों पर आधारित हैं। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कृषि आधारित उद्योग का उदाहरण दीजिए। लगातार जो प्रश्न आ रहे हैं ना ये इंपॉर्टेंट हैं। और Lecturer Mukesh Raj YouTube channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लो और शेयर कर दो बच्चों, धुम्मा उठा दो शेयर करने का। निम्नलिखित में से कृषि आधारित उद्योग का उदाहरण नहीं है, तो कृषि आधारित उद्योग का उदाहरण कौन सा नहीं है? चीनी उद्योग कृषि आधारित उद्योग है, वस्त्र उद्योग है कृषि आधारित उद्योग है, और इस्पात उद्योग है वो कृषि आधारित उद्योग नहीं है। तो नहीं है पूछा है कृषि आधारित, तो इस्पात उद्योग जो है वो कृषि आधारित उद्योग नहीं है, क्योंकि इस्पात जो उद्योग है वो खनिज आधारित उद्योग है। तो सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है रूहर औद्योगिक क्षेत्र का संबंध किस देश से है? तो रूहर जो औद्योगिक प्रदेश है वो जर्मनी में है। कहाँ पर है बच्चों? जर्मनी में है रूहर औद्योगिक क्षेत्र। ये ए ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। जो रूहर औद्योगिक प्रदेश है वो किस नदी के किनारे है? वो राइन नदी के किनारे है ये क्षेत्र, ये भी नोट कर लेना। तो राइन नदी के किनारे पर रूहर औद्योगिक क्षेत्र है और वो जर्मनी में है। तो ए ऑप्शन इसका बिल्कुल सही आएगा। अगला प्रश्न देखिए, सिलिकॉन घाटी किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो ये प्रश्न पहले भी आ चुका है। सिलिकॉन जो घाटी है वो सॉफ्टवेयर उद्योग के लिए है। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। वहाँ पर सिलिका का कार्य होता है और ये कैलिफोर्निया में है सिलिकॉन घाटी। संयुक्त राज्य अमेरिका के कैलिफोर्निया राज्य में सिलिकॉन घाटी है और वो सॉफ्टवेयर उद्योग के लिए, इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग के लिए दुनिया में प्रसिद्ध है। भारत में भी बेंगलोर है, उसको भी भारत की सिलिकॉन घाटी कहते हैं, क्योंकि वहाँ पर भी ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग, सॉफ्टवेयर इंजीनियर का काम होता है। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या आएगा? इसका उत्तर आएगा सॉफ्टवेयर। सिलिकॉन घाटी किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है बच्चों? सॉफ्टवेयर उद्योग के लिए प्रसिद्ध है सिलिकॉन घाटी। अगला प्रश्न देखिए, अब एक शब्द में उत्तर वाले प्रश्न आ गए हैं। बहुत ही सिंपल साधारण प्रश्न है और ये प्रश्न इंपॉर्टेंट भी हैं। आपको है ना यहाँ से एक नंबर जरूर मिलेगा इस लेसन में से जो मैंने आज करवाए हैं। देखो पहला प्रश्न, रूहर औद्योगिक प्रदेश किस देश में है? तो रूहर औद्योगिक प्रदेश बच्चों जर्मनी में है। ये मैंने बता दिया आपको, जर्मनी में है। राइन नदी के आसपास का जो औद्योगिक प्रदेश है उसको रूहर औद्योगिक प्रदेश कहते हैं। अगला प्रश्न देखिए, सिलिकॉन घाटी कहाँ स्थित है?
सिलिकॉन घाटी अमेरिका के कैलिफोर्निया राज्य में है। कहाँ पर है? अमेरिका के कैलिफोर्निया राज्य में सिलिकॉन घाटी है। ये नोट कर लो भाई रे, सिलिकॉन घाटी कहाँ है? अमेरिका में है। और अमेरिका में किस राज्य में? कैलिफोर्निया राज्य में है। अगला प्रश्न है, किस उद्योग को आधारभूत उद्योग कहते हैं? तो लोहा इस्पात उद्योग को आधारभूत उद्योग कहते हैं। क्यों कहते हैं? मैंने बता दिया आपको, फिर बता देता हूँ, क्योंकि लोहा जो होता है, लोहा इस्पात दूसरे उद्योगों के लिए मशीनें बनाता है, दूसरे उद्योगों के लिए कल पुर्जे बनाता है, यानी कि दूसरे उद्योग इस पर आधारित होते हैं लोहा इस्पात उद्योग के ऊपर, जिस कारण से लोहा इस्पात उद्योग एक आधारभूत उद्योग है। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जीवन में काम आएगा ये प्रश्न आपको। कहीं ना कहीं आप कोई बड़ी परीक्षा दोगे, सीजीएल की, आईएएस की, यूपीएससी क्लियर करोगे, वहाँ पर भी ये प्रश्न आपको इम्पोर्टेंट हैं, वहाँ पर भी ये प्रश्न आपको काफ़ी लाभ देंगे, फायदा देंगे। अगला प्रश्न देखिए, जापान का कौन सा औद्योगिक प्रदेश घना बसा हुआ है? ये भिवानी बोर्ड ने 2018 में दिया हुआ प्रश्न है, अब की बार भी आ सका है, ध्यान से इसको नोट कर लो। जापान का कौन सा औद्योगिक प्रदेश घना बसा है, यानी कि सघन बसा हुआ है, वहाँ पर ज़्यादा जनसंख्या है, तो वो जापान का टोक्यो जो प्रदेश है, टोक्यो औद्योगिक प्रदेश घना बसा हुआ प्रदेश है। ये टोक्यो जापान की राजधानी भी है, ये भी नोट कर लेना रही। और वो कहाँ पर है, वो किस द्वीप पर है टोक्यो, पता है आपको? यह जापान के होन्शू द्वीप पर बसा हुआ है। ये भी प्रश्न आ सकता है कि जापान के होन्शू द्वीप पर कौन कौन सा शहर है? ये टोक्यो शहर है। ये 2018 में भी आ लिया भाई, 19 में भी आ लिया, और 22 में भी आ लिया, और 24 में भी आ सका है। ध्यान दे लो इस प्रश्न न रही कि टोक्यो जो है वो सबसे अधिक घना बसा हुआ औद्योगिक शहर है और ये जापान की राजधानी है और यह जापान के होन्शू द्वीप पर बसा हुआ, होन्शू द्वीप पर स्थित है ये नगर। ये आपने नोट कर लेना। अगला है, कुटीर या घरेलू उद्योग का कोई एक उदाहरण दो। कुटीर उद्योग कोई एक उदाहरण देना है। कलाकृति, कलाकृति करते हैं, कोई आर्टी आर्ट बनाते हैं, यानी कि कुटीर उद्योग वे उद्योग होते हैं जो कुटिया में, घर में, एक छोटे से घर में हाथों द्वारा कोई काम करते हैं, हम विनिर्माण करते हैं, तो वो कुटीर उद्योग होता है। जैसे कलाकृति है, जैसे जुत्ती बनाने का काम है, बीड़ी बनाने का काम है, जैसे चटाई बनाने का काम है, बीजना बनाने का काम है, ये सारे क्या हैं, कुटीर उद्योग में आते हैं। अगला प्रश्न देखिए, रसायन आधारित उद्योगों के कोई दो उदाहरण दो। तो प्लास्टिक उद्योग, पेट्रो रसायन उद्योग, प्लास्टिक बनाने का काम है, पेट्रो रसायन उद्योग है, ये सभी रसायन आधारित उद्योग होते हैं। ये रसायनों का यूज करके ये उद्योग चलाए जाते हैं। अगला प्रश्न देखिए भाई, पशु आधारित उद्योग के दो उदाहरण दीजिए। तो पशुओं पर डिपेंड जो उद्योग हैं, जैसे ऊन उद्योग है, चमड़ा उद्योग है। ऊन भी हम पशुओं से प्राप्त करते हैं, जैसे भेड़ से ऊन प्राप्त कर ली, ऊँट से ऊन प्राप्त कर ली। चमड़ा भी पशुओं से प्राप्त करते हैं, जैसे चमड़े से हम वस्त्र बनाते हैं, जूते बनाते हैं, ये सभी पशुओं से प्राप्त की जाती हैं। तो ऊन और चमड़ा जो उद्योग हैं ये पशु आधारित उद्योग होते हैं। अगला प्रश्न देखिए, अफ्रीका का एक खनिज क्षेत्र बताएं जहां घनी जनसंख्या है। यानी कि अफ्रीका महाद्वीप में एक ऐसा खनिज क्षेत्र है जहां पर जनसंख्या घनी बसी हुई है, तो वो नाइजीरिया है। नाइजीरिया अफ्रीका का एक देश है जहां पर जनसंख्या अधिक है और वह खनिज क्षेत्र है। अगला प्रश्न देखिए, जर्मनी में कोई दो औद्योगिक प्रदेशों के नाम लिखिए। जर्मनी के कोई दो औद्योगिक प्रदेश बताने हैं। एक तो रूहर औद्योगिक प्रदेश, ये मैंने बता दिया था पहले भी, रूहर औद्योगिक प्रदेश लोहे के लिए प्रसिद्ध है। एक बेवरिया औद्योगिक प्रदेश, ये भी जर्मनी में है। अगला प्रश्न है, रूस के कोई दो औद्योगिक प्रदेशों के नाम लिखें। तो मास्को औद्योगिक प्रदेश और यूराल औद्योगिक प्रदेश। मास्को तो रूस की राजधानी है, तो रूस की राजधानी है, वहाँ पर उद्योग काफ़ी हैं। और यूराल औद्योगिक प्रदेश, यूराल पर्वत है उसके आसपास का क्षेत्र है, उसको वहाँ पर भी उद्योग काफ़ी हैं। अगला है, ब्रिटेन के कोई दो औद्योगिक प्रदेशों के नाम बताएं। तो दक्षिणी वेल्स औद्योगिक प्रदेश और मिडलैंड औद्योगिक प्रदेश। दक्षिणी वेल्स औद्योगिक प्रदेश है और मिडलैंड मध्य है जो भूमि है ब्रिटेन की, वहाँ पर भी औद्योगिक प्रदेश है। तो दक्षिणी वेल्स औद्योगिक प्रदेश और मिडलैंड औद्योगिक प्रदेश, ये दोनों ही ब्रिटेन में है भाई, ये दोनों ही ब्रिटेन के औद्योगिक प्रदेश हैं। अगला है, अधातु उद्योग के कोई दो उदाहरण दीजिए। यानी कि जिसमें धातु का यूज नहीं होता, कोयला है वो अधातु उद्योग है। कोयला लकड़ी से बनाते हैं कोयला, और प्राकृतिक तौर पर भी कोयला धरती के नीचे पाया जाता है। तो कोयला और गंधक जो उद्योग हैं ये दोनों ही अधातु उद्योग हैं। अगला प्रश्न देखिए, धातु उद्योग के कोई दो उदाहरण दीजिए। तो धातु उद्योग यानी कि वे उद्योग जिनमें धातुओं का यूज किया जाता है, तो लोहा उद्योग धातु उद्योग है। इस्पात यानी कि स्टील जो उद्योग है वो भी धातु उद्योग है। और बॉक्साइड है यानी कि एल्युमिनियम का जो उद्योग है वो भी धातु उद्योग है। तांबे का जो उद्योग है वो भी धातु उद्योग है। इस प्रकार आप उदाहरण दे सकते हो। अगला प्रश्न है, विनिर्माण का शाब्दिक अर्थ क्या है? विनिर्माण, विनिर्माण का मतलब होता है हस्त यानी कि हाथ से या मशीनों से या दोनों से किसी चीज का उत्पादन करना, उसका निर्माण करना विनिर्माण कहलाता है। हाथ से और मशीनों से वस्तु का बनाना विनिर्माण कहलाता है। अगला प्रश्न देखिए, किन उद्योगों को शिल्प उद्योग भी कहा जाता है? यानी कि कौन से उद्योग होते हैं जो शिल्प उद्योग होते हैं, उन कुटीर उद्योगों को शिल्प उद्योग कहते हैं। ये कुटीर हाथ से चलाए जाते हैं, इसमें हाथों से काम किया जाता है, शिल्प कार्य किए जाते हैं हाथ से, जैसे जूती बनाने का काम है, चटाई बनाने का काम है, बीड़ी बनाने का काम है, और कोई छोटा मोटा गलीचे बनाने का काम है, और ये अपने फर्नीचर का छोटा मोटा काम है। ये सभी क्या हैं, शिल्प उद्योग में आते हैं। आज का ये हमारा जो पाठ था द्वितीय क्रियाएं, ये हमने आज करवा दिया आपको। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कर दो शेयर कर दो और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो। और हमारे साथी गुरुजन हैं उनसे हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है, इसने अपने ग्रुप में बच्चों में शेयर कर दिया करो।